सुबह हमने एक वीडियो डाली थी जिसमें आपातकालीन जो बैठक हुई थी उसमें बताया गया था कि आज डेट शीट जारी कर दी जाएगी। तो उसमें कुछ पॉइंट्स थे जिनको लेके आपके कमेंट भी आ रहे थे। उसमें से बहुत सारे जो सवाल हैं आपके, जो बहुत सारे डाउट्स हैं, वो इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। कैसी डेट शीट आई है वो सारी चीज़ें पता चल जाएगी। तो इसमें से सबसे पहला जो notice था, जो सबसे पहले आया था विश्वविद्यालय संस्थान में एक लाख पीपल वाला, वो सारा वो हमने कम्युनिटी सेक्शन में डाल दिया था। उसके बाद दस बजे के बाद ये डेट शीट आई है, इसलिए थोड़ा लेट हुए हैं। अभी रात के शायद ग्यारह बजे के अड़तालीस मिनट हो रहे हैं। तो अभी हम तीनों जो notice इसके बाद आए हैं वो हम डिस्कस करेंगे। तो जो सबसे पहला notice है वो एनुअल एग्ज़ाम का ही है, तो इसी को सबसे पहले देख लेते हैं। तो इसमें बस वही चीज़ है कि जो notice आया था, जो हमने पढ़ के बताया था आपातकालीन वाला, कि उसका संदर्भ लेने का आ, कष्ट करें और ये सब चीज़ें हैं जो निरस्त कर दिया गया था, उनका दोबारा से दोबारा स्केड्यूल जारी कर दिया गया है और इतनी से इतनी तारीख के बीच में परीक्षाएं संपन्न करानी है। और मेन चीज़ जो इसमें है पढ़ने लायक, जो हमने अभी पेज खोल रखा है फर्स्ट पेपर, तो उसमें है कि पारंपरिक विस्तृत उत्तरीय प्रश्न पत्र एवं बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्न पत्र का समय एक घंटे तीस मिनट का रहेगा। बस इसमें ये है, ठीक है। अभी अगर हम स्कीम की बात करें तो स्कीम का पैटर्न आज तक ऐसा नहीं हुआ जैसा इसका है। स्कीम के पैटर्न पे इस तरीके से है, मान के चलो आप बीए या फिर बीएससी, देखो इसमें बीएससी का अगर हम देखें तो बीएससी में जूलॉजी है, ये, ये सबसे ऊपर की तरफ अब आ गया, BSc zoology, animal distribution, evolution and development biology, तो इसका कोड है बी टू टू वन। और इसके बाद फिजियोलॉजी एंड बायोकेमिस्ट्री, इसका है बी ट्रिपल टू, ठीक है। तो ये सिर्फ एक ही को एक ही तारीख को दिखा रखी है, आठ जुलाई को, मतलब आठ जुलाई को दो सौ इक्कीस का पेपर भी है और दो सौ बाईस का पेपर भी है, और ऊपर टाइमिंग दे रखा है साढ़े बारह से दो बजे तक। अभी कुछ भाई को डाउट ये रहेगा कि इसमें चार मीटिंग में पेपर दिए थे, अभी दो मीटिंग में क्यों हो रहे हैं, एक साढ़े बारह से दो और फिर साढ़े तीन से पाँच। तो ऐसा है कि जो सेमेस्टर वगैरह वाले हैं उनके फर्स्ट मीटिंग में करा दिए जाएंगे बारह से पहले, और जो वार्षिक वाले हैं वो बाद में, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से समझ लो। तो इनमें से चॉइस आपको मिलेगी, आपको दोनों प्रश्न पत्र वहाँ पे रखे मिलेंगे, आपको जो चाहिए, जिसकी तैयारी आप अच्छे से कर सकते हो अच्छे से कर लेना। और आपको जो पेपर चाहिए सर को बोल देना कि सर मुझे दो सौ इक्कीस का पेपर चाहिए, वो आपको दो सौ इक्कीस का पेपर दे देंगे और पेपर शीट दे देंगे, वहाँ से आपको करना है। तो इस तरीके से है, इसे थोड़ा सा देख लेना और समझ में आपके आ जाएगी। कोई डाउट हो तो इसके लिए मैसेज कर देना। अभी आते हैं दूसरे notice पे। दूसरा notice में ये बताया हुआ है कि उक्त के संबंध में अवगत कराना है कि उपरोक्त संदर्भित विषय कोड पुस्तिका में टंकण त्रुटिवश, मतलब टंकण मतलब जो प्रिंट हो गया था गलती से, एमए इकोनॉमिक्स का पेपर कोड जी तीन सौ आठ इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स अंकित हो गया है। उपरोक्त संदर्भित सही पेपर कोड जी तीन सौ छः इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स पढ़ा जाए, मतलब उसे इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स 308 की जगह 306 वाला इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स पढ़ा जाए, ठीक है। जो इससे रिलेट कर रहे हैं वो इसे बेटर समझ पाएंगे कि क्या ये लिखा हुआ है। अभी सबसे तीसरा notice और सबसे इम्पोर्टेंट जो notice है, इसमें पॉइंट्स लिखे हुए हैं कि किस तरीके से क्या है, मतलब जो डाउट्स आपको हो रहे थे वो इसी में हैं और परीक्षा से संबंधित कुछ चीज़ें इसमें क्लियर हो जाएंगी। तो ये कुछ ऐसा है कि परीक्षा समिति द्वारा विश्वविद्यालय से संबद्ध महाविद्यालय संस्थानों विश्वविद्यालय परिसर में संचालित पाठ्यक्रमों के अंतर्गत उत्तर प्रदेश शासन द्वारा निर्गत शासनादेश एवं कोविड नाइन्टीन महामारी के दृष्टिगत चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय की परीक्षा समिति ने सत्र 2020-21 के संबंध में निम्न दिशा निर्देश जारी किए हैं। अभी क्या क्या दिशा निर्देश वो हैं। सबसे पहला है, सभी पाठ्यक्रमों के अंतिम वर्ष एवं अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं दिनांक 8 जुलाई से 8 अगस्त के मध्य आयोजित कराई जाएंगी। पहली चीज़, अगर आप ईयर वाइज हो, first year, second year, third year या फिर फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर या फिर सेमेस्टर हो आपका, तो फाइनल जो सेमेस्टर है या फिर फाइनल ईयर है उनकी परीक्षाएं 8 जुलाई से 8 अगस्त के मध्य आयोजित कराई जाएंगी। अगर आपका कोई सेमेस्टर है और आप फाइनल सेमेस्टर में हो तो आप ये नहीं पूछ सकते अब कि भाई हमारा पेपर हो गया नहीं, वो आयोजित कराई जाएंगी। इसमें क्लियर बता दिया इन्होंने इसने। तो पहली चीज़ तो ये हो गई। अब दूसरा, स्नातक प्रथम वर्ष के छात्र जो सत्र दो दो हज़ार उन्नीस बीस की परीक्षाओं में बिना परीक्षा के स्नातक द्वितीय वर्ष हेतु प्रोन्नत हुए थे, जो प्रमोट कर दिए गए थे स्नातक द्वितीय वर्ष में, कि स्नातक द्वितीय वर्ष की परीक्षाएं दिनांक 8 जुलाई से 8 अगस्त तक संपन्न कराई जाएंगी। वो छात्र जो पिछले साल कोविड की वजह से प्रमोट हो गए थे, इस बार वो प्रमोट नहीं होने के उनकी परीक्षा भी 8 जुलाई से 8 अगस्त के अंदर अंदर संपन्न करा ली जाएगी। अब दूसरा क्लियर हो गया यहाँ पे, सभी पाठ्यक्रमों के अंतिम सेमेस्टर को छोड़कर, जितने भी पाठ्यक्रम हैं उनके अंतिम सेमेस्टर को छोड़ के ये बात है, अंतिम सेमेस्टर का आप सभी को पता है कि पेपर होंगे, तो उन सभी को छोड़कर अन्य सभी सम सेमेस्टर के पाठ्यक्रमों की परीक्षा न कराकर, सम सेमेस्टर की परीक्षा नहीं होने की आपकी, अगर आप 2, 4, 6, 8, 10 में हो तो आपकी परीक्षा नहीं होने की, ठीक है। लेकिन अगर फाइनल में हो तो परीक्षा होगी, इस चीज़ को ध्यान रखें, ठीक है। न कराकर उससे पहले के विषम सेमेस्टर की परीक्षाओं के आधार पर अंक प्रदान कर अगले सेमेस्टर में प्रोन्नत किया जाएगा। फर्स्ट ईयर में हो तो प्रमो परीक्षा होगी, सेकंड ईयर में हो तो उसके आधार पर, फर्स्ट ईयर के आधार पर प्रमोट कर दिया जाएगा। थर्ड ईयर में हो तो परीक्षा होगी, अगर फोर्थ ईयर में हो तो थर्ड ईयर के आधार पर प्रमोट कर दिया जाएगा, और फिफ्थ ईयर में हो तो परीक्षा होगी, और सिक्स्थ ईयर में हो तो भी परीक्षा होगी। वो इसमें पहले ही बता दें कि फाइनल वालों को छूट नहीं है, फाइनल वालों की परीक्षा होगी, चाहे तो फिफ्थ की हो या ना हो, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ तक क्लियर हुई होगी आपको। अब फोर्थ आया, ऐसे विषम सेमेस्टर, ऐसे विषम सेमेस्टर दिसंबर 2020 जिनकी संपूर्ण परीक्षाएं आयोजित तो नहीं हुई थी। कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे कि हमारा 201 पेपर नहीं हुआ था, अब 202 का क्या होगा, वो सारी चीज़ इसमें क्लियर हो जाएंगी कि अब परीक्षाएं आयोजित नहीं हुई थी अथवा कुछ विषय की परीक्षाएँ अपूर्ण रह गई थी, ठीक है। तो कुछ विषय थे जिनकी परीक्षाएँ अपूर्ण रह गई थी कि परीक्षाएँ 8 जुलाई से 8 अगस्त के बीच संपन्न कराई जाएंगी, ठीक है। तो ऐसे विषम सेमेस्टर, ऐसे विषम सेमेस्टर जिनकी संपूर्ण परीक्षाएं आयोजित, मतलब सारी की सारी परीक्षाएं आयोजित नहीं हुई थी, कुछ परीक्षाएं हो गई थी अथवा कुछ विषय की परीक्षाएं अपूर्ण रह गई थी, उनकी भी 8 जुलाई से 8 अगस्त के बीच जो परीक्षाएं हैं वो संपन्न करा ली जाएंगी। अब पाँचवें टॉपिक पे आते हैं, स्नातक पाठ्यक्रमों B A, B S C, B com द्वितीय व तृतीय छात्रों का विकल्प प्रदान करते हुए प्रत्येक विषय में मात्र एक प्रश्न प्रश्न पत्र कोड की परीक्षा देनी होगी। छात्र अपनी सुविधा अनुसार प्रत्येक विषय के किसी एक प्रश्न पत्र पेपर कोड की परीक्षा की तैयारी करें। अगर आपके पास कोई एक सब्जेक्ट है, मान के चलो hindi है, hindi के अंदर दो कोड आते हैं, मान के चलो 201 202 है, तो उसमें से किसी एक कोड की तैयारी कर ले, मतलब hindi में सिर्फ कोई सा भी आपके पास पेपर हो उसमें से सिंगल पेपर आपको देना होगा, ठीक है। बीपीटी जो चार साल चार वर्ष वाला पाठ्यक्रम है, में द्वितीय वर्ष 2019-20 तथा 2020-21 में सीधे प्रवेशित लेटरल एंट्री जिसे बोलते हैं, छात्रों को डिप्लोमा के आधार पर अंक देकर उन्हें प्रमोट कर दिया जाएगा। छठा है, परीक्षा कक्ष में परीक्षार्थी को एक विषय प्रश्न पत्र समूह का उसकी इच्छा के आधार पर एक प्रश्न पत्र प्रदान किया जाएगा। इस तरह हल किए गए एक पेपर कोड के अंकों के आधार पर उस विषय के बाकी पेपर कोडों में अंक प्रदान किए जाएंगे। अगर hindi है, hindi के अंदर तीन सब्जेक्ट हैं, 201, 202, 203, तो hindi में एक पे, एक पेपर आपने चूज़ कर लिया कि सर पूछेंगे कि hindi का कौन सा पेपर चाहिए, तो आप बोलोगे सर मैंने 202 पढ़ा है मुझे वो दे दो, 202 ले लो, ले लोगे आप उनसे, तो 201 और 203 के जो अंक अंक मिलेंगे hindi के अंदर वो आपको उसकी परफॉर्मेंस के बेस पे मिलेंगे जो आप 202 का पेपर लिखोगे, ठीक है। ऐसे ही हिस्ट्री है, बीए हिस्ट्री, उसमें दो पेपर होते हैं, दो पेपर मान के चलो, कोड नंबर मान के चलो तो 101 102 है और आपको 102 अच्छा आता है, आपने वहाँ पे 102 कर, 102 कर लिया, तो 101 के जो नंबर मिलेंगे वो 102 के हिसाब से मिलेंगे, ठीक है। इसमें यही चीज़ लिख रखी है। सातवां जो पॉइंट है, सभी परीक्षाओं के सभी प्रश्न पत्रों की अधिकतम अवधि डेढ़ घंटे की होगी, डेढ़ घंटे से ऊपर का कोई प्रश्न पत्र नहीं होने का। प्रश्न पत्रों की शैली यथावत बनी रहेगी, मतलब जो उनकी लैंग्वेज है वो वैसे ही रहेगी। अगर कोई hindi इंग्लिश में आता है वैसे रहेगा, अगर कोई इंग्लिश में आता है तो इंग्लिश में रहेगा, इस तरीके से। अर्थात वार्षिक परीक्षाओं के अंतिम वर्ष के प्रश्न पत्र बहुविकल्पीय, जो बहुविकल्पीय देखो ऑब्जेक्टिव है, अन्य सभी परीक्षाओं के प्रश्न पत्र दीर्घ उत्तरीय मतलब सब्जेक्टिव रहेंगे। जो अंतिम वर्ष के हैं वो तो ऑब्जेक्टिव रहते हैं क्योंकि ऑब्जेक्टिव ही रहते हैं वो, और बाकी सब सब्जेक्टिव रहेंगे, यही चीज़ लिखी हुई है इसमें। सम सेमेस्टर जून 2021 एवं 2020-21 सत्र की वार्षिक परीक्षाओं में कोई भी प्रयोगात्मक परीक्षा आयोजित नहीं कराई जाएगी। लिखित या फिर सैद्धांतिक परीक्षा के आधार पर ही प्रयोगात्मक परीक्षाओं के अंक निर्धारित होंगे, ठीक है।
संस्थागत परीक्षा पाठ्यक्रमों में आयोजित होने वाली मौखिक परीक्षाएँ ऑनलाइन माध्यम से होंगी और व्यक्तिगत पाठ्यक्रमों में कोई भी मौखिक परीक्षा आयोजित नहीं कराई जाएंगी। लिखित परीक्षा के आधार पर वाइवा वोस के अंक निर्धारित होंगे। अगर आपका रेगुलर है तो आपकी ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा होगी वाइवा वोस, और अगर आप प्राइवेट हो तो आपका जो लिखित परीक्षा होगी रिटन एग्जाम, उसी के बेस पे वाइवा वोस के नंबर दे दिए जाएंगे। अभी इसी में लास्ट पॉइंट है, फिर अगला पे, पेज आएगा। इसी पेज में इस मतलब फर्स्ट पेज का लास्ट पॉइंट है, दिनांक दस चार दो हज़ार इक्कीस को आयोजित हो चुकी zero zero one, zero zero two, zero zero three विषय कोड की परीक्षाएं पुनः आयोजित नहीं होंगी। जो पहले हो चुकी हैं, अगर किसी की रह गई थी वो, तो वो दोबारा आयोजित नहीं होंगी। अगर इनसे बैक वगैरह लगती है तो वो बाद की बात है, उनका notice बाद में आएगा, ठीक है। इससे रिगार्डिंग कोई इशू हो तो कमेंट करके पूछ लेना आप। दिनांक 12 अप्रैल 2021 को संपन्न हो चुकी हो चुकी स्नातक द्वितीय वर्ष प्रश्न कोड एवं स्नातक तृतीय वर्ष प्रश्न कोड के संबंध में विद्यार्थियों को यह स्वतंत्रता प्रदान की गई है कि वह संबंधित प्रश्न पत्र समूहों के बचे हुए प्रश्न पत्रों की परीक्षा में सम्मिलित न हों। मतलब वही चीज़ जो आप सब कमेंट में पूछ रहे थे कि सर हमारा तो ऐसा है कि हमारा तो मतलब ऐसी चीज़ बताई गई है ना कि अगर आपका हिस्ट्री है, हिस्ट्री के मान के चलो 201 202 है, तो आपको इच्छा है कि कौन सा पेपर आपको देना है, और आपने मान के चलो पहले 201 दे दिया, आप 202 होना था लेकिन उसमें तो एक ही पेपर देना है। अभी बच्चे का क्या सवाल है कि 201 में तो हमारा ऐसा हम करके आए कि उसमें तो बैक लग जाएगी, हमें 202 भी देने दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। तो इसमें वही चीज़ बता रखी है, तो उन मतलब इसमें बता रखा है कि 202 का पेपर आप दे सकते हो, आपकी इच्छा पर निर्भर करता है। तो प्रश्न पत्र के जो नंबर मिलेंगे वो ऐसे नहीं मिलने कि जो आपने पहले दे दिया उसके बेस पे पास करा जाएगा, फिर दोनों के नंबर जो जो होंगे वो वो मिलेंगे, ठीक है। आगे देखो, आगे पढ़ रहे हैं, थोड़ा समझ में आएगा। उसके दिनांक बारह चार को संपन्न हो चुकी परीक्षाओं के आधार पर उस विषय के समस्त प्रश्न पत्र कोडों में अंक प्रदान कर दिए जाएंगे। पहले जो आपका हुआ वो हो चुका, उसके तो नंबर वही रहेंगे। हालांकि यदि छात्र चाहे तो बचे हुए प्रश्न पत्र कोड की परीक्षा में बैठ सकते हैं, जो आपका बाकी का पेपर बच रहा है एक, वो भी दे सकता है। ऐसा नहीं है कि आपने एक दे दिया तो बस एक दे दिया, तो आपको छूट है कि दूसरा देना चाहो तो दे सकते हैं, जैसा कि इसमें लिखा हुआ है। किंतु इस दशा में उनके दिनांक जो पहले हो चुके थे संपन्न परीक्षा के अंक न प्रदान कर बचे हुए पेपर कोड की परीक्षाओं में प्राप्त अंकों के आधार पर उक्त विषय के प्रश्न पत्र समूह के सभी प्रश्न पत्रों में अंक प्रदान किए जाएंगे, ठीक है। जो पहले 201 का दिया वो तो चलो मिल गए उसके नंबर, अब ऐसा नहीं उसके आधार पर इसके दिए जाएंगे, क्योंकि आप इसे भी दे दोगे तो इसके जितने नंबर आएंगे, मान के चलो 35 नंबर आएंगे तो 35 इसके मिलेंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से है। विश्वविद्यालय द्वारा जिन परीक्षाओं को आयोजित कराया जाएगा उन्हीं परीक्षाओं के छात्रों को बैक व भूतपूर्व छात्र के रूप में परीक्षा में बैठने का अवसर मिलेगा। शेष परीक्षाओं की बैक व भूतपूर्व परीक्षाओं के लिए छात्रों को बाद में यथासमय अवसर प्रदान कराया जाएगा, ठीक है।
ये चीज़ समझे होंगे आप, इसमें लिखा हुआ है कि विश्वविद्यालय द्वारा जिन परीक्षाओं को आयोजित कराया जाएगा, जिन जिन परीक्षाओं को आयोजित कराया जाएगा, उन्हीं परीक्षाओं के छात्रों को बैक व भूत, मतलब अगर आपका बीए के क्लास पेपर चल रहे हैं और आपकी कोई बैक लग रही है तो उसी के साथ आपको बैक भी करा ली जाएगी। और अगर आपका बस बैक है, मतलब आप कोई पेपर वैसे नहीं दे रहे हो और आप, अगर आपकी बस बैक है तो उसमें आपको अलग से इंतज़ार करना पड़ेगा। और अगर पेपर के टाइम से पहले इसका कोई notice अलग से सेपरेट notice आता है जिसमें लिखा होगा कि भाई अब भी बैक भी दे सकते हो, बैक वाले भी, तो उसका अलग से सूचना दी जाएगी आपको। एलएलबी के प्रथम व षष्ठ, मतलब पहला और छठा, एलएलएम के पहला और चौथा तथा बीए एलएलबी के दसवें सेमेस्टर की परीक्षाओं की तिथि व रूपरेखा यथा समय घोषित की जाएगी। अभी नहीं हो रही, कल भी बता देता कि विधि संकाय इस पर वो जो है डिसीजन लेंगे, मतलब लो फैकल्टीज़ पे डिसीजन लेंगे और जल्दी ही कोई डेट शीट जारी करेंगे या फिर कोई सूचना जारी करेंगे। क्वालिफाइंग एवं फाउंडेशन कोर्स के बारे में निर्णय, कोड संख्या zero zero one, zero zero two, zero zero three शारीरिक शिक्षा में लिखित परीक्षा दस अप्रैल को हो चुके हैं। इसके प्राप्तांकों को ही इसके प्रायोगिक अंक मान लिए जाएंगे, प्रायोगिक परीक्षा आयोजित नहीं कराए जाएंगे, ठीक है। तो इनके प्रैक्टिकल वगैरह नहीं होने के, जो उनके अंक होंगे वही मान लिए जाएंगे। क्योंकि विश्वविद्यालय प्रथम वर्ष स्नातक की परीक्षा नहीं हो रही है, फर्स्ट ईयर की तो परीक्षा नहीं हो रही, वो तो आपको पता ही है, प्रमोट हो गए। अतः फाउंडेशन कोर्स जीरो जीरो नाइन की परीक्षा आयोजित नहीं की जाएंगी, ठीक है, वो भी नहीं होने की। प्रथम वर्ष में क्वालिफाइंग कोर्स जीरो जीरो एट की परीक्षा केवल उन विद्यार्थियों के लिए आयोजित की जाएंगी जिनका इस प्रश्न पत्रों में या तो बैक है या किसी और कारण से अर्ह हैं, ठीक है ना। पहला साल का कोई भी परीक्षा नहीं हो रही, लेकिन जीरो जीरो एट की परीक्षा केवल उन विद्यार्थियों के लिए आयोजित की जाएंगी जिनका इस प्रश्न पत्र में या तो बैक थी या फिर किसी कारण से वो इसके योग्य हैं। इन प्रश्न पत्रों की परीक्षाओं में प्रथम वर्ष के इसी वर्ष के विद्यार्थी सम्मिलित नहीं होंगे। अगर आपका इसी साल का है फर्स्ट ईयर तो आपका तो होना ही नहीं है, ठीक है। द्वितीय वर्ष में फाउंडेशन कोर्स जीरो ग्यारह, जीरो बारह, जीरो तेरह जो कि भाषाएं होती हैं, जैसे जीरो इलेवन hindi हो गया, फिर hindi, इंग्लिश, उर्दू जो भी होती हैं, ठीक है, एवं qualifying course zero one zero general awareness की परीक्षाएं होंगी। इन प्रश्न पत्रों की परीक्षाओं में द्वितीय वर्ष एवं बैक व भूतपूर्व छात्र इत्यादि समस्त अर्ह विद्या विद्यार्थी सम्मिलित हो सकेंगे, ठीक है। तो ये अपडेट थी। सुबह को न्यूज़पेपर आएगा, न्यूज़पेपर में भी इससे रिगार्डिंग खबरें आएंगी। अगर यही चीज़ें हुई तो हम वीडियो नहीं डालेंगे। अगर इससे अलग कोई भी पॉइंट हुआ और आपको बताने के लिए इम्पोर्टेंट हुआ तो हम उसकी भी वीडियो डाल देंगे। और बाकी अगर कोई एक दो पॉइंट आया तो हम उसको क्लियर करके यूट्यूब के कम्युनिटी सेक्शन में और Telegram Group पे डाल देंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram Group के लिंक है, वहाँ से ज्वाइन कर लें, क्योंकि जब भी कोई notice आता है तुरंत तो वहाँ पे डाल दिया जाता है। हमें थोड़ा वीडियो बनाने में पंद्रह बीस मिनट लग जाते हैं, तो वहाँ पे आपको टाइम टू टाइम सारी चीज़ें पता चलती रहेंगी। अगर आपको कोई सवाल है तो वहीं पे पूछ सकते हो, क्योंकि वहाँ पे आप ही की क्लास का क्या पता कोई बच्चा हो जो आपको टाइम से और सही जवाब दे दे, ठीक है। तो बस यही अपडेट थी। बाकी इससे रिगार्डिंग अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करना, कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके उसको रिप्लाई करने की।